Namaskar Doston. दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के नेता यूट्यूबर Dhruv Rathee को जेल भेजने का प्लान बना रहे थे, उन पर मुकदमा कर रहे थे, लेकिन हालात ये हो गए कि केस लड़ने के लिए अपने आरोपों को साबित तक नहीं कर पा रहे हैं। ढंग के सबूत ही नहीं उनके पास, तो साबित कैसे करेंगे। लेकिन पंगा उस Dhruv Rathee से ले रहे हैं जो अपनी आठ मिनट के वीडियो में एक एक शब्द को विद प्रूफ दिखाता है। ऐसे में दोस्तों, कोर्ट में तो भारतीय जनता पार्टी के नेता की फजीहत हुई ही, लेकिन अब Dhruv Rathee ने भी उनकी कायदे से बेइज्जती कर दी है। पूरा मामला क्या है अब वो भी समझिए। दरअसल सात जुलाई दो हज़ार चौबीस को Dhruv Rathee ने अपने एक यूट्यूब चैनल पर माई रिप्लाई टू गोदी यूट्यूबर्स नाम का एक वीडियो अपलोड किया था, जिसके बाद भारतीय जनता पार्टी के मुंबई के प्रवक्ता नखुआ ने राठी पर बिना किसी कारण के उन्हें हिंसक और अपमानजनक ट्रोल कहने का आरोप लगा दिया, जिससे उन्होंने अपनी छवि खराब होने का आशंका भी जताई थी। नखुआ का कहना है कि इन आरोपों की वजह से उन्हें ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा। उस मामले पर दिल्ली के साकेत कोर्ट में सुनवाई हुई तो जिला न्यायाधीश गुंजन गुप्ता ने कहा कि नखुआ ने अपनी याचिका के साथ जो हलफनामा दिया था वो दोषपूर्ण था और उन्हें इसे नए सिरे से दाखिल करना चाहिए। न्यायाधीश ने कहा कि भले ही हलफनामे में दोष को ठीक किया जा सकता था, लेकिन नखुआ इसे ठीक करने में विफल रहे और दोषपूर्ण हलफनामे के साथ मुकदमा दायर किया गया। दोस्तों, अब इस मामले पर बार एंड बेंच ने एक रिपोर्ट जारी की है और बताया है कि क्या कुछ साकेत कोर्ट के अंदर हुआ है। बार एंड बेंच अपनी रिपोर्ट में क्या लिखती है देखिए। रिपोर्ट में लिखा है कि बीस सितंबर को जब मामले की सुनवाई हुई तो राठी की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता सात्विक वर्मा और अधिवक्ता नकुल गांधी पेश हुए और तर्क दिया कि नखुआ ने अपनी याचिका के साथ दायर हलफनामा दोषपूर्ण रखा क्योंकि इसे ठीक से शपथ पत्र नहीं दिया गया था और सत्यापित नहीं किया गया था। ये बताया गया कि नखुआ ने अपने हलफनामे में मुंबई का निवासी होने का दावा किया था, लेकिन उनके हलफनामे को दिल्ली में नोटरीकृत किया गया था। इसके बाद नखुआ द्वारा ये स्वीकार किए जाने के बावजूद कि उनका हलफनामा दोषपूर्ण था, उन्होंने संशोधित याचिका दायर की, लेकिन उसी दोषपूर्ण हलफनामे के साथ। नखुआ की ओर से पेश अधिवक्ता राघव अवस्थी ने कहा कि दोषपूर्ण हलफनामे का मुद्दा हल करने के योग्य है और उन्होंने एक नए हलफनामे के साथ संशोधित शिकायत प्रस्तुत करने की अनुमति मांगी। उन्होंने आगे कहा कि नखुआ का गुड़गांव में एक कार्यालय है, लेकिन अदालत ने इस तर्क को खारिज कर दिया और उन्होंने नया हलफनामा दायर करने का निर्देश दिया। दोस्तों, कोर्ट ने यह भी बताया है कि अदालत मामले की अगली सुनवाई चौदह नवंबर को करेगा और तभी ये बात साबित हो जाएगी कि क्या Dhruv Rathee ने किसी भी तरीके से कोई गलत आरोप भारतीय जनता पार्टी के नेता पर लगाया है और भारतीय जनता पार्टी के, के नेता जो हैं क्या तब तक Dhruv Rathee को लेकर के अपने सबूत साबित कर पाएंगे, क्या सबूत दे पाएंगे, वो ये बता पाएंगे कि Dhruv Rathee जो बात कह रहे हैं वो गलत है। हालांकि दोस्तों, इस मामले पर नकुआ की काफी किरकिरी पहले ही हो चुकी है, लेकिन अब Dhruv Rathee ने भी इस पर मजे लेना शुरू करे तो बेइज्जती कुछ ज्यादा ही हो गई, जो बची खुची इज्जत थी उसकी भी किरकिरी हो गई।
दोस्तों, खुद भारतीय जनता पार्टी के सपोर्टर भी नकवा की नासमझी पर सर पीट रहे हैं। Dhruv Rathee ने इस पर क्या ट्वीट किया है देखिए। Dhruv Rathee लिखते हैं कि बीजेपी प्रवक्ता मेरे खिलाफ कोर्ट केस करना चाहते थे, लेकिन ये उचित हलफनामा भी दाखिल नहीं कर सके और इसके आगे उन्होंने हंसते हुए एक इमोजी भी लगाई है। दोस्तों, अब जनता भारतीय जनता पार्टी के नेताओं पर काफी मजे ले रही है, उनको ट्रोल कर रही है। जनता का क्या कहना है वो भी देख लीजिए। एमोक नाम के एक पेज ने लिखा है, there is nothing new Dhruv भाई, these BJP leaders are WhatsApp graduate just like their supreme leaders who did a BA in entire political science. यहाँ पर सीधे तौर पर ये कहा जा रहा है कि भाई, अ, ये जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं केस करने तो चले आए हैं, लेकिन उनको ये तक नहीं पता कि आखिर उनको कहना क्या है, कोर्ट में किस तरीके से अपना केस लड़ना है वो ये भी नहीं जानते, क्योंकि ये सारे के सारे व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स हैं। इसके आगे आशीष लिखते हैं, it's really joke, they don't know how to file affidavit, Dhruv Rathee brother हम आपके साथ हैं। यानी कि इन लोगों को यह भी नहीं पता कि कोर्ट में एक एफिडेविट कैसे लगाया जाता है। इसके आगे एक और ट्वीट है अब्दुल, अब्दुल लिखते हैं कि what else can we expect from WhatsApp university graduate, यानी कि आप व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट से आखिर उम्मीद भी क्या कर सकते हैं। इस तरीके से तमाम लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के नेता को ट्रोल करना शुरू कर दिया है। वो गए थे वहां पर अपनी ट्रोलिंग से परेशान होकर, लेकिन जिस तरीके के हालात उन्होंने पैदा कर दिए उसके बाद वो खुद ही अपने ही कारणों से एक बार फिर से ट्रोल होने लगे हैं। आपको क्या लगता है इस पर अपनी राय में कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।